अरुनिता ने किया टीवी इंडस्ट्री पर कबजा बड़े बड़े सेलेबरिटीज को कर दिया पीछे अरुनिता कांजिलाल जिसने अपनी मधर आवाज से पूरे भारत की जंता का दिल जीत लिया है और बीते हफ़ते इंडिन आइडल सीजन 12 के मंच पर वोटिंग की लिस्ट में पवंदीव राजन को पचाड कर जिन्होंने नमबर वन का ताज पहना उन्होंने इस बार एक और रिकॉर्ड बना दिया है क्या है ये रिकॉर्ड बात करते हैं इसके बारे में विस्तार से इस पूरी स्टोरी में नमस्कार दोस्तो आपने लॉगिन किया है बॉलिवोड जहमेला तो दोस्तो और मैक्स केरेक्टर इंडिया लाउस की रिपोर्ट में जिसमें Most Popular Non-Fiction Personalities है जून की रैंकिंग में अरुनिता कांजिलाल नमबर चार पर आए हैं जी हाँ गौर करें अगर इस पूरी रिपोर्ट पर तो नमबर वन पर है कपिल शर्मा नमबर दो पर आए हैं पवंदी प्राजन नमबर तीन पर है आइडल की जज साहिबा नेहा ककर और नमबर चार पर एंट्री मार चुकी हैं अरुनिता कांजिलाल नमबर पाँच पर हैं गीता मा यानि की पूरे टीवी सेलिब्रिटीस की लिस्ट में जिसमें कई बार राघव जोयाल और शो के एंकर आदित नारायन खुद भी शामिल हो चुके हैं अब इस लिस्ट में किसी कंटेस्टेंट का आना और उसमें भी किसी फीमेल कंटेस्टेंट का आना बहुत बड़ी बात है अरुनिता ने इस फहरिस्ट में जगव भले पहले बार बनाई है पर वो भारत की जनता के दिल में जगव बहुत पहले बना चुकी है वर शायद इसलिए है उन्हें वोट्स के मामले में सबसे ज़्यादा प्यार मिल रहा है और वो नमबर वन पर कायम है आपको क्या लगता है क्या रुनिता कांजिलाल को इसी तरह से सपोर्ट मिलता जाएगा क्या वो फिनाले के मंच पर भी कुछ ऐसा शॉकिंग करने वाली है कि वो सभी को शॉक्ड कर ताज भी ले जा सकती है यानि कि आइडल बारा की ट्रॉफी को ले जा सकती है आपकी राय नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं थैंक्स पर वाचिंग फॉर मोर अपडेट सब्सक्राइब नाओ